राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम लोग बात करने वाले हैं फॉर्मूले की, जो इम्पोर्टेंट फॉर्मूले हैं आपके एग्जाम में जो काम आ सकते हैं। तो पहले हम अलजेब्रा से स्टार्ट करते हैं। अलजेब्रा और सिंप्लीफिकेशन में आपको कौन से फॉर्मूले फ्रिक्वेंटली यूज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, तो उन फॉर्मूले में सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला, सबसे important formula A square minus B square, सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला है, शायद इसके बिना कोई भी पेपर हो। ये होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये रिलेशन बनता है। जैसे आपसे पूछ लिया 99 का वो स्क्वायर पूछ ले, तो सिंपल क्या बनेगा, आपको क्या बनाना है, सॉरी 99 का स्क्वायर नहीं, वो हमसे बोलेगा आ, जैसे इक्वेशन दे दिया उसने 59 का स्क्वायर माइनस 11 का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय 70। अब इस तरह से दे दिया, तो अगर हमें ये नहीं पता कि एक बार इनको प्लस करके लिखना है, एक बार माइनस करके लिखना है, तो फिर हम काम हमारा बहुत लंबा हो जाएगा। जब हम इसे प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 59 प्लस 11 70। जब हम इसे माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 48 डिवाइडेड बाय 70, तो आंसर क्या आ जाएगा, 48। ये एक्चुअली में इतना सिंपल था, लेकिन ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड बन गया। दूसरी जगह इसका यूज़ होता है रैशनलाइजेशन, परिमेयकरण जब हम करते हैं, जैसे लिखा हुआ है one two upon one plus root three, ये लिखा है। जब हम इसका परिमेयकरण करते हैं, रैशनलाइजेशन करते हैं, तब हम क्या बोलते हैं, हर का चिन्ह बदल के ऊपर नीचे गुणा, मतलब one minus root three upon one minus root three. ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा इसलिए करते हैं, नीचे ए प्लस बी और ए माइनस बी बना, मतलब ये फॉर्मूला हमारा बन गया। तो आपका सबसे इम्पोर्टेंट हमारे हिसाब से जो ऑर्डर नंबर वन पर आता है वो ये रिलेशन आता है, ये हमें ध्यान रखना ही रखना है। अब चलें नेक्स्ट, हमारे अकॉर्डिंग दूसरे नंबर पर कौन सा रिलेशन आता है, तो दूसरे नंबर पर आता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये होता है A square plus B square plus two A B. इसको मैनेज्ड फॉर्म में जब हम इसे सॉल्व करते हैं इस तरह से, ए प्लस बी का whole square is equal to A plus B होल स्क्वायर का मतलब ही क्या होता है, ये गुणा में कितनी बार है, दो बार है, और ये a plus B, जब इसे तुम सॉल्व करने जाओगे ये आ जाता है a square plus two A B plus B square. इसका क्या फ़ायदा, जैसे तुम्हें निकालना है 63 का स्क्वायर निकालना है, 63 का स्क्वायर निकालना है, वैसे तो इसकी सारी ट्रिक हमने डाली हुई है, लेकिन फिर भी अगर इससे निकालना है तो पहला स्टेप बोलता है पहले वाले का स्क्वायर करके लिखो, ए की जगह एक छः और बी की जगह तीन, छः का वर्ग छत्तीस और लास्ट में तीन का नौ, और बीच में क्या है, दोनों को गुणा करके डबल, छः तीय अट्ठारह का डबल छत्तीस, यहाँ से आ जाएगा ये नौ, फिर छत्तीस का छः बचा तीन आगे जाके जुड़ जाएगा थ्री नाइन सिक्स नाइन, ये आंसर हो जाएगा। ऐसे तमाम यूज इस फॉर्मूले के हैं। ये एक इंपॉर्टेंट फार्मूला फिर से आ जाता है आपके लिए। आगे हम चलें, आगे देखें तो अगला इंपॉर्टेंट फार्मूला क्या होगा, बस इसमें बीच में क्या आ जाएगा, माइनस। किसी भी नंबर पर या एक्सप्रेशन में माइनस आ गया और उसकी घात एक सम संख्या है, मतलब उसका सम संख्या बार गुणा हो रहा है, दो बार, चार बार, छह बार गुणा हो रहा है, तो जो माइनस है वो गायब हो जाता है। तो वैसे ही ए माइनस बी का स्क्वायर हम करेंगे, A square plus B square, B क्यों स्क्वायर है इसलिए क्या रहेगा प्लस, लेकिन यहाँ तो बी क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ दिखेगा माइनस, इसीलिए ये फॉर्मूला बन जाता है तीसरा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाता है A square plus B square minus two A B, ये रिलेशन बन जाता है। सिर्फ माइनस बी लिखा तो यहाँ भी माइनस बी हो गया। अब इन दोनों को मिक्स करने की अगर हम कोशिश करें, जैसे बराबर लिखने की कोशिश करी हमने, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब ये क्या बोलता है, एक्चुअली में क्या आता है, प्लस टू ए बी आता है, लेकिन ये क्या बोलता है, माइनस टू आ रहा है। अब यहाँ अपना प्लस टू है तो एक्चुअली में तो इसकी वैल्यू अपन निकाल रहे हैं, जबकि यहाँ क्या आ गया, माइनस टू आ गया, ए बी के साथ में माइनस टू आ गया। आना क्या चाहिए, लाना क्या है, प्लस का टू, तो यहाँ कितना जोड़ दें, प्लस का फोर ए बी, चार जोड़ दोगे तो दो इसको न्यूट्रल करेगा और दो ए बी और आ जाएगा, तो ये फॉर्मूला किसका बन जाएगा, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square और माइनस टू ए बी इससे कट के क्या हो जाएगा, प्लस टू ए बी हो जाएगा। तो ये इसका फॉर्मूला बन जाता है और इसकी आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, vyapam लेवल पर कोई ज़रूरत नहीं है, बस हम बता रहे हैं, इतना सिंपल होता है जिसकी ज़रूरत नहीं भी होगी तो चलेगा। इसलिए इसी वजह से हम इसका आगे वाला फॉर्मूला भी नहीं बता रहे हैं कि इसको यहाँ उठा के रख दो तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन जाता है। रट्टा मार ज़रूरत नहीं है, अपना इससे काम हो जाएगा और इसी का यूज़ अपन को करना है।
अब हम चलें, अब हमसे पूछेगा a plus B का whole cube, a plus B का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus, देखो पावर कितना है थ्री, तो पावर हमें कितना रखना है, थ्री रखना है। थ्री पहले ए स्क्वायर बी, दो यहाँ पर एक यहाँ पर, फिर plus three a b square, a की पावर दो कर दी अब अपन ने, बी की पावर दो कर दी, तो पावर भी डिस्ट्रीब्यूट कर दी अपन ने, सिंपल हो गया काम हमारा। अब देखो थ्री ए बी यहाँ पर है और थ्री ए बी यहाँ पर है, तो ये फॉर्मूला दिखाई किस फॉर्म में देता है, ये देता है a cube plus b cube plus three a b, तीन ए बाहर चला गया, दो बार था तो एक बार बच जाएगा, बी चला गया बाहर, यहाँ से प्लस फिर थ्री चला गया, ए चला गया, दो बार बी था एक बार बी बच जाएगा। और यही आप फॉर्मूले के फॉर्म में याद करके रखते हो। अगर रट्टा मार में प्रॉब्लम होता है ना तो भी हटाओ, इसको गुणा कर लो, A plus B, A plus B और ए प्लस बी, इसे आप गुणा कर लो तो भी आपका काम हो जाएगा। और सिंपल कहानी, तो आप इसे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. अब जैसा बोर्ड हमने प्लस के लिए भरा है वैसा ही किसके लिए भरेगा, माइनस के लिए। कैसे भरेगा, वो भरेगा प्लस बी की जगह माइनस बी। अब प्लस बी की जगह माइनस बी यहाँ लिखोगे, यहाँ चेंज नहीं होगा, ए है, यहाँ तीन है पावर, तीन है पावर तो क्या होगा, चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। फिर यहाँ पर बी की पावर वन है, ये भी क्या हो जाएगा, माइनस। यहाँ बी की पावर टू है, यहाँ क्या रहेगा, प्लस। वही कहानी आगे हो जाएगी, देखो हम करके बताते हैं। ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होगा, ए क्यूब, अगर प्लस होता तो आगे क्या लिखते, प्लस बी क्यूब, लेकिन माइनस है तो माइनस बी क्यूब। फिर क्या लिखते, three a square b, b की पावर एक है तो यहाँ आ गया माइनस ए स्क्वायर बी। फिर three a b square, b की पावर दो है तो ये प्लस बना रहेगा, थ्री ए बी स्क्वायर, ये बन गया फॉर्मूला। अब क्या करना है, A cube minus B cube, फिर कॉमन क्या आ रहा है, थ्री ए बी कॉमन आ रहा है, लेकिन यहाँ माइनस लगा है तो अपन माइनस वाला कॉमन ले लेते हैं, माइनस थ्री ए बी। अब यहाँ बचेगा ए और यहाँ माइनस जब चला गया तो यहाँ हम क्या मानेंगे, माइनस कितनी बार था, दो बार, क्योंकि माइनस माइनस क्या होता है, प्लस। जब एक बार बाहर चला गया तो एक बार माइनस बचेगा, ये माइनस बचा, ये बी।
आप भी इसी तरह ट्रिक में याद रखो कि ये प्लस है, इसका मतलब क्या है, यहाँ माइनस दो बार है गुणा में। जब हम माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ का माइनस चला गया तो प्लस बचा, यहाँ दो बार था, एक बार चला गया, एक बार बच गया। तो ये फॉर्मूला इसका देखने को मिलता है। तो ये भी एक सिंपल फार्मूला है, A cube minus B cube minus three A B bracket में ए माइनस बी। अगर याद रहता है अच्छी बात है, नहीं रहता है तो आप किससे सॉल्व कर लेंगे, आप सॉल्व कर लेंगे ए माइनस बी, फिर ए माइनस बी, फिर ए माइनस बी का इंटू करके। जिस लेवल तक आपके एग्जाम में आपको याद रखना है उस लेवल तक हम बात करेंगे, उसके आगे लेवल पर हम बात नहीं करेंगे। अब चलें हम क्यूब में, और क्या आता है क्यूब में देखें, A cube plus B cube, इसका रिलेशन आता है ए प्लस बी ब्रैकेट में A square minus A B plus B square. इस पर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं सिंप्लीफिकेशन में। सिंप्लीफिकेशन में कैसे क्वेश्चन आते हैं देखो, जैसे उसने दे दिया 56 का क्यूब प्लस 44 का क्यूब और नीचे दे दिया उसने 56 square minus 56 into forty four plus forty four का स्क्वायर। अब हमें ये नहीं पता ये A cube plus B cube है और ऊपर ये पूरा स्टेप आना है जिसमें ये वाला स्टेप कट जाएगा, बचेगा क्या ए प्लस बी मतलब 56 प्लस 44 100। ऐसे तमाम क्वेश्चंस इसके पूछे जाते हैं। तो ये फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, सिंप्लीफिकेशन के हिसाब से ये हम ध्यान रखेंगे। अगला रिलेशन इसी में बीच में b की जगह क्या डाल दें, माइनस बी डाल दें, तो सभी जगह b की जगह माइनस बी हम डालेंगे तो हमारा रिलेशन क्या बनेगा, a cube minus B cube is equal to A minus B और यहाँ A square plus A B plus B square. B square पे तो कोई फर्क पड़ना नहीं है, यहाँ ए बी माइनस का था, एक बार और माइनस आया, ये प्लस हो गया, बस इतना। फिर से क्वेश्चन वैसे ही आ जाएगा, बीच में माइनस लगा होगा और वही सब कहानी होगी। फिर से एग्जाम्पल लिखने का कोई भी मीनिंग ज़्यादा बनता नहीं है। और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जिसमें सिंप्लीफिकेशन पर क्वेश्चन आता है, धमाकेदार फॉर्मूला, वो है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C, दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. इस पर क्वेश्चंस बनते हैं। इसमें क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, लेकिन सबसे मज़ेदार क्वेश्चन क्या बनता है, देखो क्वेश्चन वो कैसे बोलेगा। क्वेश्चन में बोलेगा A is equal to 52, B is equal to 33 और C is equal to minus का 80।
फाइव, एट्टी फाइव। फिर वो पूछेगा बताओ फिफ्टी टू का स्क्वायर प्लस थर्टी थ्री का, फिफ्टी थ्री का क्यूब, थर्टी थ्री का क्यूब माइनस एट्टी फाइव का क्यूब अपॉन में fifty two thirty three eighty five, इस तरह से पूछेगा वो। अब इसमें हमें क्या ध्यान रखना है, और हमेशा आता है इसी तरह से आता है, बावन और तैंतीस कितना होगा, पिचासी, और ये क्या दे रहा है, माइनस का पिचासी। जब हम इस फॉर्मूले में डालेंगे, इसके साथ में इस फॉर्मूले में डालेंगे तो a plus B plus C क्या होगा, जीरो। जब ये पूरा स्टेप जीरो होगा तो ये पूरा भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब ये पूरा जीरो हो जाएगा तो बहुत इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए आती है, ये इंपॉर्टेंट बात है, और ये फॉर्मूला बनता है फाइव स्टार फॉर्मूला। इस क्यूब में फाइव स्टार फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ये पूरा जीरो तो ये थ्री ए बी सी इस तरफ आ जाएगा, A cube plus B cube plus C cube is equal to three A B C. ऊपर थ्री ए बी सी आएगा, नीचे ए बी सी है, कैंसिल आउट होके क्या बचेगा, थ्री। और इस तरह के तमाम क्वेश्चन आपको तमाम बुक्स में मिल जाएंगे, बस ये फॉर्मूला हमें अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक। अब एक और रिलेशन, जैसे हमें one upon A plus one upon B पूछ रहा है, तो ये हम कैसे देखेंगे, one upon A plus one upon B अगर हमें चाहिए तो ये आपको मिलेगा ए प्लस बी में आप भाग लगा दो ए बी से, ये आपको मिल जाएगा one upon A plus one upon B. ये ध्यान रखेंगे आप। अगर हमें one upon A one upon V B चाहिए तो हमारे पास कच्चे माल के तौर पर ए प्लस बी और ए बी होना चाहिए, इससे इसमें भाग लगा देंगे, हमारा काम बन जाएगा। ये आ जाएगा A plus B upon A B से one upon A plus one upon B. और क्या, अगर हमें फॉर्मूले चेंज करने हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी का चेंज करना है फॉर्मूला, तो भी हम समझ के रखें। जैसे हमें दे रहा है ए प्लस बी दे रहा है, ए प्लस बी कुछ भी दे रहा है हमें, मान लो ए प्लस बी हमें सेवन दे रहा है और ए बी हमें टेन दे रहा है और ए माइनस बी हमसे पूछ रहा है। ए बी सेवन दे रहा है, A, A plus B seven दे रहा है और ए बी दे रहा है हमें टेन और ए माइनस बी हमसे पूछ रहा है, तो फिर हम क्या करें, प्लस माइनस के फॉर्मूले से ही सीधे चल देंगे हम। क्या, ए माइनस बी का होल स्क्वायर अगर करोगे तो ये क्या आ जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, पीछे हमने देखा था। अब इसका फॉर्मूला एक्चुअली में खुलेगा तो क्या आएगा, माइनस टू, लेकिन इसका खुलेगा तो क्या आएगा, प्लस का टू। और अपन को क्या चाहिए, माइनस का टू चाहिए तो यहाँ अपन को क्या करना पड़ेगा, माइनस का फोर, जिससे दो पहले तो जीरो बनेगा और फिर माइनस का टू आ जाएगा, और किसके साथ में, ए बी के साथ में, ये रिलेशन आ जाएगा। यहाँ पे देखो अपना काम बन जाएगा। ये क्या हो जाएगा, A B, A plus B कितना, सात का वर्ग उनचास, और ये कितना, माइनस का दस चौक चालीस, और ये ए माइनस बी का स्क्वायर। तो ए माइनस बी कितना आ जाएगा, देखो नौ बचेगा, नौ का वर्गमूल कितना तीन, और ए प्लस बी कितना, ए प्लस बी हमें पहले से कितना दे रहा है सात। और कभी भी पूरे मैथ्स में, पूरे मैथ्स में ऐसा इक्वेशन बन जाए ना, कहीं सॉल्व नहीं करना, ए निकालना है जोड़ के आधा कर दो, बी निकालना है घटा के आधा कर दो। जैसे ए कैसे निकालोगे, सात और तीन दस, दस का आधा पाँच, बी निकालना है सात में से तीन गए चार, चार का आधा दो, ये आ गया हमारा आंसर। ए प्लस बी और ए माइनस बी दे रहा है, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई दे रहा है, तो यही जो रिलेशन है या यही ट्रिक हमें यूज़ करना है, जोड़ के आधा कर दो बड़ा वाला आ जाएगा, घटा के आधा कर दो छोटा वाला आ जाएगा। तो ये हमें लगता है कि बिल्कुल बेसिक है जो हमें ये रिलेशंस पता होना चाहिए। और उम्मीद है आप इस बात को समझ गए होंगे कि हम बहुत इंपॉर्टेंट के तौर पे लास्ट मोमेंट के लिए आपको क्या दे रहे हैं। इन रिलेशंस को हमें याद रखना है, कुछ भी हो जाए पुड़िया की तरह बांध के अपन को इनको अपने पास रखना है। तो इसी तरह के रिलेशंस हम ट्रिग्नोमेट्री में लेकर आएंगे और फिर उसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, सभी के हम इस तरह से 10-10 15-15 मिनट का कंटेंट तैयार करेंगे, जिससे आपके लिए टॉपिक को रिवाइज करना बहुत ईजी हो जाए, क्योंकि मेथड्स हम सिखा रहे हैं, बेसिक्स हम सिखा रहे हैं और इस, इससे अपना काम पूरा सॉलिड हो जाएगा। तो आप जुड़े रहना, हम जितना बेहतर होगा उतना बेहतर आप लोगों को देने की कोशिश करेंगे। तो आ, इस सेशन में हम इसको यहीं इतना ही रोकेंगे। हमें जितना लगा वो हमने आपको बता दिया और आपके लिए सफिशिएंट होगा, क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। चूँकि हम सभी क्वेश्चंस को देख रहे हैं, रिव्यू कर रहे हैं, तब हम बोल रहे हैं कि इतने में अपना काम हो जाएगा। तो अच्छे कंटेंट के लिए जुड़े रहें, लाते रहेंगे हम अच्छा कंटेंट। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। राम राम।